हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त एंड होस्ट कौशल। आज मैं आपके पास लेके आया हूँ इंडियन पोस्ट की एक जॉब वैकेंसी निकली हुई है, जिसमें आपकी जो क्वालिफिकेशन है वो सिर्फ 10th इन्होंने मांगी हुई है। तो आइए देखते हैं इसको कैसे, कितनी पोस्ट है, कैसे फिलअप करते हैं, सारी पूरी डिटेल वीडियो को लास्ट तक देखिएगा तभी आपको समझ आएगा। तो अब बात कर लेते हैं कितनी जॉब्स हैं। तो यहाँ पे आपको जो अपना इंडियन पोस्ट ऑफिस की जो वेबसाइट है इस पे आ चुके हैं। यहाँ पे आपको ये दिखाई दे रहा है झारखंड के लिए इन्होंने मांगा हुआ है 1118 पोस्ट है, और नॉर्थ ईस्टर्न के लिए मांगा हुआ है 948 पोस्ट है, और पंजाब के लिए मांगा हुआ है 516 पोस्ट है। तो आइए हम देख लेते हैं कि इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन कि इन्होंने एक्चुअली क्या कुछ मांगा हुआ है इसके अंदर। ये मैंने ऑफिशियल नोटिफिकेशन डाउनलोड कर लिया है, अब इसको हम ओपन करते हैं। इसको हमने ओपन करा तो ये ओपन हो चुका है इस टाइम। जॉब प्रोफाइल, इसमें जो इन्होंने सैलरी की बात करी हुई है वो करी हुई है 4 घंटे लेवल 1 में टी आर सी एस लैब में लगेगा और 4 घंटे की नौकरी है, बारह हज़ार रुपये सैलरी है। और टी आर सी ए में दूसरा जो है लेवल 2 की नौकरी है, उसके अंदर है 5 घंटे की नौकरी है, चौदह हज़ार पाँच सौ रुपये सैलरी है। एलिजिबिलिटी के लिए एज जो मांगी हुई है वो मांगी हुई है 18 से 40 वर्ष होनी चाहिए। और ये स्टार्ट हुआ था 12/11/2020 को, यानी 12/11/2020 तक 18 और 40 के बीच में एज रहनी चाहिए। एससी कास्ट के लिए 5 साल की छूट मिलेगी, एससी एसटी के लिए, और ओबीसी के लिए 3 साल की छूट मिलेगी। एजुकेशन की जो इन्होंने क्वालिफिकेशन मांग रखी है वो है अपना 10th का स्टैंडर्ड सर्टिफिकेट होना चाहिए, 10th का। और जो जहाँ पे भी ये नौकरी करेंगे, जैसे झारखंड करेंगे या जिस भी पंजाब में करेंगे, तो वहाँ की लोकल लैंग्वेज आनी चाहिए।
यहाँ पे इन्होंने लैंग्वेज दिखाई हुई है, किस लैंग्वेज में अगर आप काम करते हैं तो कौन सी लैंग्वेज आनी चाहिए। जैसे ये आंध्र प्रदेश में तेलुगु आनी चाहिए, असम में असम की आनी चाहिए, या बिहार, छत्तीसगढ़, दिल्ली, गुजरात, गुजरात में गुजराती आनी चाहिए, दिल्ली में हिंदी आनी चाहिए, छत्तीसगढ़ में हिंदी आनी चाहिए, हरियाणा में हिंदी चाहिए, हिमाचल प्रदेश में हिंदी चाहिए। तो ये लैंग्वेज दिखा रखी है। बाकी जो इस वेबसाइट का लिंक है वो मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा, आप वहाँ से और भी जानकारी देख सकते हैं। तो ये ये था इनका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो कि इन्होंने जारी करा हुआ है। तो अब इसको बात आती है कि कौन भर सकता है। अब इसको भरने के लिए जो इन्होंने एज मांगी है अठारह से चालीस मांगी हुई है, और जो इन्होंने क्वालिफिकेशन मांगी है 10th मांग रखी है। बट इसमें ना 10th में कोई एग्ज़ाम नहीं होने वाले हैं 10th base पे। इसमें जो सिलेक्शन होती है वो मेरिट बेस पे होती है, यानी कि जो आपके नंबर हैं वो अगर 80% से ऊपर हैं 10th में तो ही आपको इस फॉर्म को भरने का फ़ायदा है। वो किस तरीके से मैं आपको बता देता हूँ। जो अपना इन्होंने जो लास्ट ईयर या उससे पहले का जो भी रिज़ल्ट है वो यहाँ शो कर रहा है, ये मैं ओपन कर देता हूँ राजस्थान का, सॉरी यहाँ से नहीं, यहाँ नीचे से होगा, उड़ीसा का दिखा रखा है रिज़ल्ट। पहले मुझे भी नहीं पता था, जब मैंने इसको ओपन करके जो पुराना रिज़ल्ट है वो चेक करा तो मेरे को पता लगा कि जो इनका जो सिलेक्शन है वो मेरिट बेस पे होता है। इसमें ना आप एक चीज़ को ध्यान देना कि जो इनकी सिलेक्शन हुई है ना उसके परसेंटेज जो है वो 80 से अबव है तभी उनकी सिलेक्शन हुई है। ये दिखा रखा है एटी एट पॉइंट सोलह सतासठ, यानी ये जो 88% है इस बंदे के तब जाके इनकी सिलेक्शन हुई है। इसकी जो है ये 90.5 थी, ये 87 है, यानी मिनिमम अगर आपकी 80% मिनिमम जो आपका परसेंटेज है अगर वो 80 से अबव है तो ही आप इस फॉर्म को फिलअप करें, वरना फिलअप करने का कोई बेनिफिट नहीं होगा। और इसका रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस कैसा है वो मैं आपको बता देता हूँ। इसमें रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको स्टेज वन पे पहले जाना है, रजिस्ट्रेशन करना है। इसमें जो रजिस्ट्रेशन का प्रोसेस है उसमें आपको एप्लीकेंट का नाम चाहिए, फादर नेम, यानी जो बेसिक डिटेल है वो इन्होंने मांगी हुई है। 10th की डीएमसी में लगभग सब कुछ लिखा होगा, सिर्फ वही चीज़ें इन्होंने मांगी हुई है। ये करने के बाद आप एक बारी प्रीव्यू करके इसको देख लेंगे जो आपने फिलअप करा है। उसके बाद फिर यहाँ पे ये दोनों जगह टिक कर देंगे, उसके बाद सबमिट करेंगे। सबमिट करेंगे तो एक रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएगा। यहाँ से सबमिट करने के बाद एक रजिस्ट्रेशन नंबर यहाँ से मिल जाता है।
सबमिट करने के बाद कुछ इस तरीके का रजिस्ट्रेशन नंबर आपको मिल जाएगा, जो ऊपर दिया हुआ है इन्होंने डीआर करके। तो इस रजिस्ट्रेशन नंबर से आपको दोबारा से लॉगिन करने में सहायता होगी। तो अब आपको रजिस्ट्रेशन पे गए, उसके बाद आपने जो पहला प्रोसेस कंप्लीट कर लेंगे, फिर आपको दूसरे स्टेज पे जाना है। अगर आप एससी कास्ट से हैं तो आपकी कोई पेमेंट नहीं लगेगी, तो आपको ये वाला जो पे ऑनलाइन का प्रोसेस है ये नहीं फॉलो करना है। मैं आपको बता देता हूँ फिर भी, अगर आप ओबीसी कास्ट से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डालेंगे या अमाउंट डालेंगे, नीचे डेबिट कार्ड की डिटेल डाल देंगे और मेक पेमेंट करके अब कर सकते हैं। और जो अपना थर्ड ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन, यहाँ पे जाएंगे तो यहाँ पे आपको अपने जो भी डिटेल है वो डालनी है, एड्रेस डालना है या यहाँ पर रजिस्ट्रेशन नंबर डाल के सबमिट करेंगे। थर्ड ऑप्शन पे जाएंगे, यहाँ पे आपको अपलोड अपना जो भी डॉक्यूमेंट है वो अपलोड करने हैं, 10th की डीएमसी अपलोड करनी है और उसका जो साइज़ है वो इसमें दिया होता है फिफ्टी के बी के आसपास कम होना चाहिए, तो वो करके करना है। अगर आपको वो नहीं करना आता है तो आप जो ऑनलाइन सर्च करेंगे, जो आपकी जेपीजी फाइल बनेगी उस फाइल का साइज़ डिक्रीज़ करने के लिए यहाँ काफ़ी सारे सॉफ्टवेयर अवेलेबल होते हैं ऑनलाइन, आप वहाँ से उसकी साइज़ को डिक्रीज़ यानी कम कर सकते हैं। उसके बाद फिर से अपलोड करेंगे, सबमिट करेंगे तो आपको लास्ट में इस तरीके का एक एप्लीकेशन नंबर मिल जाएगा। जब बाद में रिजल्ट आएगा तो कुछ इसी तरीके का रिजल्ट शो हो जाएगा। बस आपको एक बात का ध्यान रखना है कि अगर तभी आप अप्लाई करें जब आपके जो मार्क्स हैं, मार्क्स हैं वो 80% से ऊपर हों। तो इसी तरह की जो नई जॉब्स आती हैं उन जॉब्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। Thank you for watching.